हेलो दोस्तो मेरा नाम रहुल खान और हमारा इडियो चलन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम एही बताएंगे जो मोबाइल के बार में जो इंडिया का दो नमबार मोबाइल से जुड़ा जा सकता है तो हम उसी का बात करते हैं तो दोस्तो आप वीडियो का थामना सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइगोन को दबा दीजिए जो मेरा आने बाला वीडियो आप आसने से देख सकते शुरू करते हैं तो दोस्तो इस मोबाइल का नाम है हुआवई मैक्स 20 प्रो ये मोबाइल का नाम है और इसका फूल डिटेल्स हम आपको बदाऊंगा तो स इसका रेजुलेशन होगा 30 120 x 1440 इसका इस मोबाइल का रेजुलेशन है तो दोस्तो इस मोबाइल का कैमरा की बात करते है तो इस मोबाइल का कैमरा है त्रिपल रियर कैमरा और दोस्तो बैक में कैमरा है त्रिपल यानि तीन कैमरा है इस कैमरा का बात करते है तो पहले है phone camera के लिए बात करते हैं तो इस mobile का phone camera में है 24 megapixel camera जो selfie बहुत ही अच्छा होता है और दोस्तो इस mobile से 3D face lock दिया हुआ है बहुत ही अच्छा काम करता है तो दोस्तो और एक बात जो है इस mobile का और एक extra recharge है जो किसी भी mobile नहीं है तो दोस्तो ओ है इस mobile का धूल और फानी से कोई इस mobile का असर नहीं पड़ता है यह हुआ एक plus point और एक friend जो आप सूच नहीं सकते इस mobile में यह नहीं है तो इस mobile में headphone jack नहीं दिया हुआ है इस में इस mobile से headphone नहीं है और दोस्तो इसकी साथ साथ बैक में कोई fingerprint नहीं है तो दोस्तो और इस mobile का राम का बात करते हैं इस mobile का RAM है 6 GB और इसका internal memory होगा 128 GB तो दोस्तो बहुती अच्छा है इस mobile का बैटरी जो है उस battery का 42 M award है यानि इस mobile चार्ज अच्छा रहेगा और दोस्तो इस mobile का ओजन है इसका ऑजन है बहुती कम है यूज करने से बहुती अच्छा रहेगा तो दोस्तो इस mobile का कीमात की बात करते हैं तो इस mobile का कीमात है 70,000 से 10 रुपया का 69,999 तो यह है इसका कीमाथ और इसकी साथ आपको एक देगा हेड़फोन हेड़फोन का कीमाथ होगा 29,990 का कीमाथ होगा आप मोबल का और हेड़फोन का एक साथ में होगा 71,990 इसका कीमाथ पड़ेगा तो दोस्तो बहुत जिए अच्छा है तो दोस्तो एक हमारी आज का टपिक अच्छा लागा आज लगे तो प्लीस लाइक किजीए और कूश। और कमेंन करकर बाता है बीज्क लगे हमारी इस लगा और दोस्तो अबी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भीजिए और बेल आइकन को दबाद दीजिए तो दोस्तों आज इतना ही